पर डिपेंट नहीं रहना पड़ेगा एक अतरिक्त फसल के रूप में वीच सीजन में हमको कुछ अतरिक्त आमदनी प्राप्त हो जाएगी जिससे हमारे अन खर्चे जो इसमें लगे हुए है वह हमको प्राप्त हो जाएंगे और यह बहुत ही अच्छी विदी है जिसमें हम सुरूब हो इसकी मिट्टी को दोनकर गपटने में चड़ा देते हैं और एक यह गहरी सी सी लैन बनती है जो इस अब फिर्चे सब्सस्ब्री बार्दच करने से कम सबस्री कमात्रलिगे में और जो है गयन्या अच्छा होता है साथ मैं सायर्पसल भी लाव होता है तो इसी म किसान लेना चाहता है और वह ऐसी तक्निकी चाहता है जिसे गेहूं और सरसो को भी गन्य के साथ सफलतार पूरफ ले सके किस्में रेजड भी अच्छा हो जाता है और लाही अच्छी हो जाती उसके अलावा इसका और है इसमें देड़ और तीन फित की जो उने दूरी रखें जैसे यह एक लाइन की रखी है और तीन फित एक वेड़ के बीच की और फसल काटने के सरसों की या गीवू की फसल काटने कि तुरंद बाद हम क्या करेंगे पानी लगा करके और फिर यह उठी हुई मेड़् है यहां पर एक ट्रेंज ओपनर जो पहले चला था चलाएंगे उसके बाद गन्ना हमारा मेड़ पे हो तो हमारी तुरंद मिट्टी भी चढ़ जाती है अगर हम दूरी जादा रखते हैं जैसे लोकेसर ने भी कहा था लोकेसर ना जी ने की चार फीट की दूरी तो 4 फीट की दूरी पे फिर हम यह परक्रिया नहीं कर पाएं यह टो एक आयडियल दूरी हम ने इसको खुशित कर दिया देर तीन सभी फीचर्स फुल रिखमंडेट फुल एक्पूरूवड कर दिया है फुन पूरी तरीके से कॉन्फिदेंट हो गया है कितने शेत्र में इसको कर रहे हैं अभी यह सब्सक्राइब दो एकड़ पर डेमो चल ला है जैसा जैसा बीच में आके देखते रहेंगे इसको इसका प्रडाम बहुत ही अच्छा होने वाला है और बीच में भी इसको प्रिगत की बारे में आप लो अमारे